Study I Q I S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों अभी मैं बस लाइव देख रहा था, ISRO के द्वारा एक अगेन बड़ा कारनामा किया गया है। देखिए पहली बार ऐसा हुआ है कि हमारे देश का बनाया हुआ इंडिजिनियसली जो Domestic Atomic Clock है वो स्पेस में भेज दिया गया। आपको पता होगा कि हमारे पास सिस्टम है जिसको कहा जाता है नाविक सिस्टम, Navigation के लिए, जिसके अंदर टोटल सेवन सैटेलाइट हैं। लेकिन अब क्या है, यहां पर जो अगला जनरेशन, सेकेंड जनरेशन ऑफ जो सैटेलाइट्स हैं, इंप्रूव्ड वर्जन, जिसके अंदर आपको हमारे देश का बनाया हुआ Atomic Clock भी देखने को मिलेगा, उसको लॉन्च किया गया है। ये आप देख सकते हो, ISRO बिगिंस काउंटडाउन फॉर, ये तो चलो कल का है, लेकिन आज अभी-अभी मैं देख रहा था इसको फाइनली ये जो मिशन है वो आपका सक्सेसफुल हो गया है। और इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं, कल आप में से जितने भी लोगों ने UPSC का एग्जाम दिया था, देखिए इससे रिलेटेड कुछ कुछ क्वेश्चंस आते रहते हैं कि कौन से देश के पास अपना खुद का सैटेलाइट Navigation सिस्टम है। तो यहां पर इसका आंसर मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन इस अगेन UPSC प्रीलिम्स जो कल गया है, मैं फिर से वापस रिपीट करना चाहता हूं कि काफी टफ था कल का भी, क्योंकि इसका मेन कारण था जो ऑप्शंस दिए गए थे कल वाले प्रीलिम्स के अंदर वो काफी ट्रिकी थे। वहां पर आप गेस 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 नहीं कर सकते थे, वहां पर आपको एग्जैक्टली पता होना चाहिए तभी आप वो प्रॉब्लम सॉल्व कर पाते। खैर हमारा जितना भी एक्सप्लेनेशन है वो कल हम सबने डाल दिया था लाइव क्लासेस के माध्यम से। चलिए इसके बारे में डिटेल से देखते हैं एग्जैक्टली इतना खास है क्यों, यहां पर क्या किया है ISRO ने, Atomic Clock इंपॉर्टेंट क्यों होता है Navigation सिस्टम के अंदर। चलिए, और इसके साथ साथ आपको पता होगा कि 2024 का जो UPSC का एग्जाम है, अगर आप उसकी प्रिपरेशन कर रहे हैं अगले साल के लिए, तो हमारे दो बैच हैं इस समय, मॉर्निंग और इवनिंग बैच। खास बात यह है कि थर्टी फर्स्ट ऑफ मे तक सबसे कम दाम पर आप इसको ले पाओगे। यहां पर सिंपली आप हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में इसका लिंक दिया हुआ है, वहां पर जाकर यूज करना है कोड अंकित लाइव, ताकि ये मंथ एंड जो सेल है उसका ज्यादा से ज्यादा आप फायदा उठा सकें। एग्जैक्टली एक साल है आपके पास, so this is the best time to prepare for UPSC 2024। इसके अंदर पूरे फीचर्स होते हैं, प्रीलिम से लेकर इंटरव्यू तक की जो तैयारी है वो सब कुछ आपको अंदर मिलेगी। अगर आप लॉन्ग टर्म बैच 2025 के लिए तैयारी कर रहे हैं तो वो भी आप सबसे कम दाम पर थर्टी फर्स्ट ऑफ मे तक ले सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या। देखिए ISRO ने, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने लॉन्च किया है पहला सेकेंड जनरेशन सैटेलाइट, क्योंकि अभी तक आपको पता होगा, ये आप देख सकते हो कि हमारा जो नेविक सिस्टम है इसके अंदर टोटल सेवन सैटेलाइट आपको देखने को मिलता है, जिसमें से तीन सैटेलाइट ये आप देख सकते हो, ये ब्लैक कलर में, ये है आपका जियो स्टेशनरी ऑर्बिट में, मतलब एग्जैक्टली 36,000 किलोमीटर अबव अर्थ ये आपको देखने को मिलता है। और बाकी के जो चार सैटेलाइट ये आप देख रहे हो ये है आपका जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट में, तो ये आपको ध्यान रखना है। लेकिन ये पहले के जितने सैटेलाइट थे वो आपके फर्स्ट जनरेशन के थे।
आज यहां पर एक और सैटेलाइट लॉन्च किया गया ISRO के द्वारा। ये आपका सेकेंड जनरेशन का सैटेलाइट है और ये पहला है। तो यहां पर मैं आपको बता दूं, इसका जो वेट है वो भी काफी हैवी है, ये है लगभग 2232 केजी का, और इसी की वजह से इसको जीएसएलवी रॉकेट के माध्यम से आज लॉन्च किया गया। क्योंकि पहले के ये जितने सेवन सैटेलाइट आप देख रहे हो, इनका जो वेट था, इसका जो सैटेलाइट का वेट था वो था सिर्फ 1425 केजी, और ये आप देख सकते हो ये है 2232 केजी, तो काफी ज्यादा है। तो पहले वाले सैटेलाइट को पीएसएलवी से लॉन्च किया जाता था, लेकिन आज का जो लॉन्च हुआ था वो हुआ था जीएसएलवी से। आपको पता है जियो सिंक्रोनस लॉन्च व्हीकल, और इसमें बेसिकली क्या है कि यहां पर जो क्रायोजेनिक इंजन है उसका इस्तेमाल किया जाता है, जो हैवी सैटेलाइट है वो भेजा जाता है। इसके अलावा मैं आपको यह भी बता दूं कि हमारे जो नेविक सिस्टम है, जो लास्ट टाइम जो हमने सैटेलाइट लॉन्च किया था वो किया गया था अप्रैल 2018 में, I R N S S one I. अब यहां पर थोड़ा सा मैं आपको बता दूं, वन आई का मतलब क्या हुआ। देखो, सबसे पहला जो लॉन्च किया गया था वो था वन ए, ठीक है। उसके बाद आई, आई मतलब हो गया टोटल नाइन सैटेलाइट। लेकिन मैंने आपको क्या बताया, मैंने आपको बताया कि टोटल इसके अंदर सेवन सैटेलाइट है। तो यहां पर नाइन सैटेलाइट अभी तक कैसे लॉन्च किया गया है, देखो इसका मैं बता देता हूं कि जो सैटेलाइट होती हैं वो एक्सपायर हो जाती हैं। जैसे कि जो सबसे पहला सैटेलाइट था वन ए, वो लॉन्च किया गया था 2013 में, तो लगभग 10 साल अब हो चुके हैं। तो इसकी वजह से यहां पर उसको रिप्लेस किया जा रहा था, उसमें कुछ गड़बड़ी पाई गई थी इस तरह से, तो इसकी वजह से एक लॉन्च किया जा रहा था आठवां सैटेलाइट, एट्थ सैटेलाइट 2017 अगस्त के महीने में। लेकिन वो जो सैटेलाइट लॉन्च किया गया था वो ओपन नहीं हो पाया, वो फेलियर हो गया, और इसी की वजह से नाइन्थ सैटेलाइट लॉन्च किया गया ताकि हमारे पास टोटल यहां पर सेवन सैटेलाइट का जो पूरा सिस्टम है वो बना रह सके, ठीक है। यहां पर मैं आपको आगे बताऊंगा और इसके बारे में, लेकिन ये जो सेकेंड जनरेशन नेविक सैटेलाइट है ये खास क्यों है ये आप समझिए। मतलब फर्स्ट जनरेशन से सेकंड जनरेशन में क्या अंतर है। देखो, एक तो सबसे पहले मैंने आपको बताया ये हैवियर है, ये 2232 केजी का है, ये आपको पता होना चाहिए। फिर इसके अंदर एडिशनल फीचर्स हैं और वो है Atomic Clock. देखो, पहले वाले सैटेलाइट में भी Atomic Clock था, लेकिन वो बेसिकली हम विदेशों से मंगाए थे। मतलब पहले के जो Atomic Clock हमारे सैटेलाइट में इंक्लूड किया गया था वो हमने इंपोर्ट कराया था। पहली बार ऐसा हुआ है, या आप देख सकते हो अहमदाबाद के अंदर जो स्पेस एप्लीकेशन सेंटर है उन्होंने इंडिजिनियसली डेवलप किया है रूबिडियम Atomic Clock, जो कि इस सैटेलाइट में डाला गया है। तो इसके माध्यम से अब हमारा खुद का इंडिजिनियसली मेड जो Atomic Clock है इसको भेजा गया है सैटेलाइट के माध्यम से, ठीक है। तो ये मैं आपको Atomic Clock के बारे में और आगे बताऊंगा, लेकिन उसके पहले आपको ये भी बता दूं और क्या खास बात है सेकेंड जनरेशन सैटेलाइट में। एक और खास बात यह है कि इसके अंदर एल वन सिग्नल भी है। देखो, पहले के जो सैटेलाइट थे हमारे नेविक सिस्टम में, उसमें एल फाइव और एस फ्रीक्वेंसी के जो सिग्नल हैं वो प्रोवाइड किए गए थे, लेकिन ये जो सेकेंड जनरेशन है इसमें एडिशनली एल वन वाला जो फ्रीक्वेंसी है वो भी ऐड कर दिया गया है। अब इससे फायदा क्या होगा? फायदा ये होगा कि इंटरऑपरेबिलिटी हो सकेगी। अब जैसे कि फॉर एग्जांपल आप गूगल मैप वगैरह इस्तेमाल करते हो, उसमें क्या है, ज्यादातर जीपीएस वगैरह का इस्तेमाल होता है ज्यादातर। तो जो जीपीएस है यूएस का, उसके अंदर जो बैंड है वो बेसिकली एल वन है। तो अभी क्या होता था कि वो, क्योंकि हमारे पहले वाले सैटेलाइट में एल फाइव और एस था, इसकी वजह से इंटरऑपरेबिलिटी नहीं हो पाती थी। मान लो जैसे आप कोई घड़ी पहनते हो, ट्रैकिंग सिस्टम वगैरह होता है, तो उन सब में इस्तेमाल नहीं कर पाते थे, बहुत मुश्किल हो जाता था। तो अब क्या होगा, यहाँ पर एल वन हमारे खुद के सिस्टम में आ गया है, तो जीपीएस के साथ भी इंटरऑपरेबिलिटी यहाँ पर हो सकेगी। फिर तीसरा खास बात यह है सेकेंड जनरेशन सैटेलाइट में, वो है इसका जो लाइफ है वो भी लॉन्गर होगा। मैंने आपको बताया कि जो स-, पहला जनरेशन का सैटेलाइट था उसका टोटल लाइफ था, मिशन लाइफ था 10 साल का, 10 ईयर्स का। लेकिन ये वाले जो नए सैटेलाइट अब भेजे जाएंगे, आज से जो शुरुआत हुई है सेकंड जनरेशन, वो होगा आपका टोटल लाइफ 12 साल का। ये भी खास बात है। अब क्वेश्चन ये है कि ये Atomic Clock की इतनी सिग्निफिकेंस क्यों है। देखो यहां पर आपको समझने की जरूरत है कि जो नेविगेशन सिस्टम होता है, जो सैटेलाइट भेजे जाते हैं, उसके अंदर अगर हमें यहां पर ट्रैकिंग करना है, हमें अपना लोकेशन फाइंड आउट करना है, तो लोकेशन और ट्रैकिंग करने के लिए उसके अंदर Atomic Clock होना चाहिए। क्योंकि ध-, अब क्या होता है, धरती सिग्नल जाता है ऊपर, फिर यहां से सिग्नल रिसीव होता है, तो ये जो पूरा टाइमिंग है वो मैच होना चाहिए। इसकी वजह से सैटेलाइट के अंदर Atomic Clock को इंस्टॉल किया जाता है। तो अगर Atomic Clock नहीं होगा तो आप ट्रैक नहीं कर पाओगे, लोकेशन फाइंड आउट नहीं कर पाओगे, एक्यूरेसी नहीं आ पाएगी। तो इसी की वजह से Atomic Clock होना बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर Atomic Clock नहीं होगा, फेलियर होगा, इसका मतलब आप लोकेशन एक्यूरेटली नहीं फाइंड कर पा रहे हो। और करंटली मैं आपको बता दूं, ये ध्यान से समझिएगा कि हमारे जो 7 सैटेलाइट ऑलरेडी हैं नेवि-, नेविक सिस्टम में, उसमें से 4 में Atomic Clock आपका वर्क कर रहा है और बाकी के जो 3 सैटेलाइट हैं उसमें Atomic Clock वर्क नहीं कर रहा है। ठीक है, इसकी वजह से अब जरूरी हो जाता है कि हम पुराने वाले जो सैटेलाइट हैं उसको रिप्लेस कर सकें, क्योंकि अगर उसमें Atomic Clock नहीं होगा तो सिर्फ हम मैसेजिंग में ही उसका काम ले सकते हैं। जैसे कि फिशरमैन को, डीप सी में जो फिशरमैन जाते हैं उनको मैसेजिंग भेजना है, आ, कुछ वार्निंग, आ, मैसेजेस भेजने हैं डिजास्टर के लिए, तो वो सारी चीज़ों में सिर्फ मैसेजिंग के पर्पस का काम आएगा वो सैटेलाइट, अगर उसमें Atomic Clock काम करना बंद कर देगा। तो यही हुआ है यहाँ पर। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। और इसके साथ साथ जो दूसरा मेन कंसर्न था वो था इसका लाइफ का। पहले के जो सैटेलाइट मैंने आपको बताया वो 10 साल का लाइफ स्पैन रखे, रखते थे। तो मैं आपको यहां पर एक चीज बताता हूं, जैसे कि पहला जो सैटेलाइट लॉन्च हुआ था one A, I R N S S one A, वो हुआ था जुलाई फर्स्ट 2013 में, और उसी साल 2013 में ही वन बी और वन सी भी लॉन्च कर दिया गया था। तो क्या है कि वन ए तो ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है, मतलब वो वर्क करने लायक नहीं है, और इसी की वजह से हमने 2018 में एक लॉन्च करने की कोशिश की थी वन एच, जो कि मिशन हमारा फेल हो गया था। खैर जो भी है, अब जरूरी हो जाता है कि वन बी और वन सी भी यहां पर वर्क करना बंद कर देंगे। इसकी वजह से हमें जल्द से जल्द दो और जो नए जनरेशन के सैटेलाइट हैं उसको भेजना जरूरी है। I hope कि ये भी चीज आपको समझ में आ गई होगी। लेकिन इसके साथ-साथ ISRO का काफी क्रिटिसिज्म भी होता है नेविक सिस्टम को लेकर, वो क्या है मैं आपको बताता हूं। देखो, एक्सपर्ट्स का यह कहना है कि अब लगभग 10 साल होने जा रहे हैं जब पहला सैटेलाइट लॉन्च किया गया था। दो तीन सैटेलाइट का जो लाइफ है वो खत्म होने जा रहा है, लेकिन अभी भी जो आम नागरिक के लिए नेविक सिस्टम मिलना चाहिए वो हम आम नागरिक नहीं कर पा रहे हैं। अभी भी हम क्या इस्तेमाल करते हैं, जीपीएस का इस्तेमाल करते हैं, गूगल मैप का इस्तेमाल। तो इसकी वजह से क्या है कि जो हमें इंडिजिनियसली मेड हमारा सैटेलाइट सिस्टम है वो हम इस्तेमाल करते ज़्यादा बेटर होता, हम हमें फॉरेन कंट्रीज के ऊपर डिपेंड नहीं होना पड़ता। और इसका मैं आपको एक कारण भी बताता हूं। देखिए यहां पर क्या है ना कि इसका प्रॉब्लम क्या है कि अभी तक यूजर्स इसका इस्तेमाल क्यों नहीं कर पा रहे, क्योंकि हमारे यहां पर पृथ्वी पर क्या है कि यहां पर रिसीवर्स को इंस्टॉल करना है, बनाना था, जो कि डेवलप नहीं किया गया था। जो सिग्नल जाता है ऊपर फिर इसको रिसीव करना है नीचे ग्राउंड स्टेशंस पे, जगह जगह ग्राउंड स्टेशंस बनाने हैं, वो अभी तक बनाया नहीं गया था। यहाँ पर सीएजी की रिपोर्ट आई थी 2018 में, उसमें सीएजी ने कहा था कि कैबिनेट ने 200 करोड़ रुपए ऑलरेडी क्लियर कर दिए हैं ताकि इस तरह के इंफ्रास्ट्रक्चर को बनाया जा सके, लेकिन वो उसका जो काम है वो सिर्फ 2017 से ही स्टार्ट हुआ था। वैसे अभी अगर आप देखोगे जो रिसीवर्स हैं उसको बना दिया गया है, लेकिन यहां पर जो प्रोजेक्ट्स हैं जैसे कि public vehicle safety, power grid वाला हो गया, रियल टाइम जो ट्रेन इंफॉर्मेशन सिस्टम है, अभी उसके अंदर इसका इस्तेमाल किया जा रहा है। आगे आने वाले समय में जैसे यूएवी है, अनमैन्ड एरियल व्हीकल, ठीक है, उन सब में भी इसका इस्तेमाल किया जाएगा ऐसा बताया जा रहा है। और अभी कुछ मोबाइल फोन्स जैसे कि क्वालकॉम हो गया, मीडिया टेक, जो आपको पता है ना ये जो चिपसेट्स बनाते हैं फोन के अंदर आपके जो चिप होता है क्वालकॉम का, मीडिया टेक का, तो उसके अंदर बताया जा रहा है कि 2019 में नेविक का जो रिसीवर्स है वो आपका इंस्टॉल कर दिया गया था। तो इसको बड़े पैमाने पर लाने की आवश्यकता है। देखो कंक्लूजन यही निकलता है कि जब फुल्ली पूरी तरह से फंक्शन हो जाएगा नेविक सिस्टम, जो कि हो जाना चाहिए अगले एक दो साल के अंदर, तो ये बहुत सारे बेनिफिट्स हमें देगा। ध्यान रखिएगा, भारत इकलौता देश है जिसके पास रीजनल सैटेलाइट बेस्ड Navigation है। देखो इसका मतलब मैं आपको बताता हूं। देखो अभी दुनिया भर में चार ग्लोबल सैटेलाइट Navigation सिस्टम है। कौन कौन से? अमेरिका का जी जीपीएस आपको पता है, रशिया का ग्लोनास पता है आपको, यूरोप का गैलीलियो हो गया और चाइना का बाइडू होगा। ये पूरे ग्लोबल लेवल पर है, पूरे दुनिया के अंदर आप इसका Navigation कर सकते हैं इन सैटेलाइट के माध्यम से। और जो भारत के पास है वो रीजनल है। रीजनल मतलब भारत, इसके साथ साथ पाकिस्तान, अफगानिस्तान, क्योंकि आपको पता होगा 1500 किलोमीटर तक आपका इस्तेमाल कर पाओगे ना, मतलब भारत जो जो सैटेलाइट सिस्टम है भारत के बॉर्डर से 1500 किलोमीटर के दूरी तक जो है इसका इस्तेमाल किया जा सकता है, तो इसीलिए इसको रीजनल बोला गया है। और जो जापान है, ध्यान रखिएगा, जापान के पास चार सैटेलाइट सिस्टम का पूरा Navigation है जो कि सिर्फ जापान को ही Navigation प्रोवाइड करता है। और इसीलिए देखिए कल का जो एग्जाम में क्वेश्चन आया था, दैट is कौन से देश के पास खुद का सैटेलाइट Navigation सिस्टम है, तो जो ऑप्शन इसके अंदर दिए गए हैं तो ऑब्वियस सी बात है ऑस्ट्रेलिया नहीं होगा, कनाडा नहीं होगा, इसराइल नहीं होगा, इसका राइट आंसर होगा जापान। तो इस तरह के बहुत कई बार, ये तो थोड़ा आसान सवाल था, I am sure कि ज्यादातर लोगों को शायद पता होना चाहिए, I don't know, but यहां पर आप देख सकते हो क्वेश्चन इस तरह के आते हैं। और खास बात यह है कि हमारा जो सिस्टम है नेविक, उसकी एक्यूरेसी जीपीएस से भी ज़्यादा बेटर होगी। क्यों? जीपीएस का अगर आप एक्यूरेसी देखोगे ये 20 मीटर के एक्यूरेट दिखाता है, लेकिन नेविक सिस्टम हमारा 5 मीटर का एक्यूरेट दिखाएगा। बहुत सारे यहाँ पर जो है फायदे हैं इसको इस्तेमाल करने के। देखते हैं कब तक ये पूरा यूजर फ्रेंडली होता है। बट आज का ये जो लॉन्च था सक्सेसफुल हुआ और पूरी तरह से यहाँ पर आप कह सकते हैं कि एक, एक बड़ा काम हुआ है। खुद का Atomic Clock हमने स्पेस में भेजा है। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो, क्योंकि हम सैटेलाइट की बात कर रहे हैं, तो जो कम्युनिकेशन सैटेलाइट होते हैं उसके अंदर कौन से बैंड का इस्तेमाल नहीं किया जाता, ये आपको बताना है इन चार में से। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया था, UPSC की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use the code Ankit live, कोई भी बैच आपको लेना हो। एंड I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।